Lakhimpur में दो सगी बहनों के रेप और हत्या के मामले का जिम्मेदार कौन, गुनहगार कौन, ये सवाल अभी भी पीड़ित परिवार और लोगों के जहन में जस का तस बना हुआ है। हालांकि तूल पकड़ते मामले के बाद पुलिस ने ताबड़तोड़ एक्शन लेकर मामले से जुड़े 6 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया था, लेकिन मामले की तह तक जाने के लिए आज पूरी वारदात को रिक्रिएट करने के लिए पुलिस फिर से निघासन पहुंची। पुलिस के साथ वारदात के सभी आरोपी भी थे। रिमांड पर लिए गए आरोपियों जुनैद, छोटू, आरिफ, हाफिजुर रहमान के सामने पुतला बनाकर घटना दर्शाई गई और उनसे पूछताछ की गई। वहां पर करीब 46 मिनट तक ट्रायल किया गया। पुलिस ने इस रिक्रिएशन का वीडियो भी बनाया। इस दौरान वहां से किसी को भी आने जाने नहीं दिया गया। आरोपियों पर हमला ना हो सके इस बात का भी पूरा ख्याल रखा गया था और कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच ये रिक्रिएशन किया गया। Lakhimpur के निघासन में पिछले दिनों दो लड़कियों का उनके घर के सामने से पड़ोसी गांव के रहने वाले बाइक सवार युवकों ने अपहरण कर लिया था। बाद में दोनों सगी बहनों के शव खेत में पेड़ पर लटके मिले थे। इस मामले में पीड़ित परिवार के पड़ोस में रहने वाले आरोपी छोटू समेत 6 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया था। वहीं पोस्टमार्टम में दोनों किशोरियों की रेप के बाद हत्या करने की बात सामने आई थी। शुरुआत में पुलिस पर पूरे मामले में लापरवाही बरतने के आरोप लगे थे, क्योंकि शुरुआती जांच में पुलिस ने इसे सुसाइड केस बताया था। लेकिन जैसे जैसे मामला बड़ा होता गया, पुलिस पूरी सावधानी से इस रेप और हत्या की गुत्थी सुलझाने में लगी हुई है।